दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Current Affairs Funda के यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि जो International Tiger Day है ये क्यों सेलिब्रेट किया जाता है। और काफ़ी समय पहले जब भारत में टाइगर बिल्कुल विलुप्त होने की कगार पर थे, लगभग 50 साल पहले की मैं यहाँ पर आपको बात बता रहा हूँ, तो उस समय 270 के आसपास में संख्या हुआ करती थी। और उसके बाद में लगातार टाइगर कंजर्वेशन के लिए गवर्नमेंट ने काम किया और आज के समय में जो ये आंकड़ा है वो कहीं ना कहीं पर बढ़कर तीन हज़ार एक सौ सड़सठ तक पहुँच चुका है। तो काफ़ी ज़्यादा संख्या बढ़ी है भारत में tigers की। और उनतीस जुलाई को International Tiger Day अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। और आपको ये भी बताना चाहूँगा कि जैसे आपने देखा कि कुछ पोचर्स होते हैं, पोचर का मतलब होता है गाइस कि जो लोग इलीगल तरीके से फॉरेस्ट में जाते हैं और वहाँ पर जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं इनकी किलिंग करते हैं, ठीक है, इनको मारते हैं और इनकी खाल वगैरह उतार लेते हैं, इनको इंटरनेशनल मार्केट में सेल करते हैं। तो इन सभी चीज़ों के कारण जो है भारत सरकार ने काफ़ी बड़ा कदम उठाया और जो टाइगर प्रोजेक्ट्स हैं ऐसे बहुत बड़े-बड़े इनिशिएटिव लॉन्च किए और जो किलिंग ऑफ tigers है ये रोकी जा सके और एक तरीके से लोगों के बीच में एक अच्छी अवेयरनेस पहुंचे और टाइगर को इंडेंजर्ड स्पीसीज की कैटेगरीज में डाला गया जो कि विलुप्त होती कगार पर थी और लगातार काम किया गया। और उसके बाद आज के समय में तीन हज़ार एक सौ सड़सठ टाइगर जो है वो भारत में यहाँ पर हैं। आपको ये भी बताना चाहूँगा कि 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में टाइगर समिट्स हुई थी, ठीक है, रशिया में, और उस दिन International Tiger Day इसको ऑब्जर्व हर एक साल एनुअली करने के लिए जो है उनतीस जुलाई जो है ये दिन चुना गया और उसके बाद से हर एक साल उनतीस जुलाई को ये दिवस मनाया जाता है। लेकिन इससे पहले भी भारत में जो टाइगर प्रोजेक्ट्स हैं और टाइगर को सेव करने के लिए लगातार सरकार अपने बड़े कदम उठा रही थी, लेकिन 2010 से हम लोग International Tiger Day जो है ये सेलिब्रेट करते हैं। और ये जो रेजोल्यूशन है, डिसीजन लिया गया था आपका 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग जो है टाइगर समिट जो हुई थी उस दौरान। मेन पर्पस क्या था इस समिट का, ये था कि to bring the attention to drastic decline in wild tiger population, मतलब तेजी से जो गिरावट आ रही है टाइगर की पॉपुलेशन में उसको रोका जा सके और इनको पुश किया जाए ताकि ये एक तरीके से विलुप्त ना हो जाए। तो ज़्यादा से ज़्यादा इनका जो है विकास किया जा सके, इनको मल्टीप्लाई किया जाए, इनको फॉरेस्ट में जो है इनके लिए टाइगर प्रोजेक्ट्स बनाए जाएँ जिसमें इनकी अच्छी देखभाल हो सके और ये अपने आप को मल्टीप्लाई कर सकें। आपको ये भी जानना चाहिए कि टाइगर का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या होता है, तो ये होता है पैंथेरा टाइग्रिस, ठीक है, ये इसका वैज्ञानिक नाम होता है। कुछ इसका फिजिकल डिस्क्रिप्शन अगर आप देखेंगे तो जो मेल टाइगर होता है, मेल टाइगर का जो वेट है वो लगभग 110 किलो से लेकर 140 किलो के बीच में होता है। और जो फीमेल टाइग्रेस होती है उसका जो वेट है वो लगभग 75 केजी से लेकर 110 केजी के आसपास में रहता है। ये आपको और पता होना चाहिए कि जैसे जो टाइगर है इनकी डाइट कितनी होती है। तो अभी मैं कुछ दिन पहले जो नेशनल जूलॉजिकल पार्क है दिल्ली में, वहाँ पर गया था, दिल्ली का चिड़ियाघर। तो उस जू में जब मैंने वहाँ पर जो एक बैन जा रही थी जिसमें बहुत सारा हर एक एनिमल के लिए फूड था, तो मैंने वहाँ पर रेंजर थे, उनसे मैंने बात की थी। तो उन्होंने मुझे बताया कि लगभग एक टाइगर को हम लगभग नौ से दस किलो के आसपास में जो मीट है वो हम देते हैं। तो ये बफेलो मीट ही दिया जाता है, ठीक है। लेकिन जो नेशनल पार्क वगैरह होते हैं वहाँ पर ये लोग खुद से अपना शिकार करते हैं और अपने भोजन को खुद से ही तलाशते हैं। एक चीज़ आप समझ सकते हैं कि अगर एक जू की बात की जाए तो जू में जो टाइगर है ना वो ज़्यादा दिनों तक जी सकता है, क्योंकि उसकी डाइट, उसकी वेट, उसकी दवाइयाँ, बहुत सारी चीज़ों का ये लोग पूरा ध्यान रखते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि जो फॉरेस्ट वगैरह है, जो जंगल है, वहाँ पर टाइगर जो है वो उतने दिन अमूमन नहीं जी पाता, ठीक है। तो लाइफ स्पैन देख सकते हैं कि 10 से 15 साल इसका होता है, ठीक है। और स्किन इसकी होती है एक हैवी ब्लैक स्ट्रिप्स होती हैं और ऑरेंज कोटेड ये रहती है स्किन। और लेंथ लगभग आठ से आठ फीट के आसपास में आप इसको देख सकते हैं। और इसकी जो हाइट है वो लगभग होती है 1.9 फीट, मतलब दो फीट के आसपास में इसकी हाइट। और पूरी लेंथ की बात करोगे तो 250 सेंटीमीटर लगभग ये 8.2 फीट के आसपास में हो जाती है। तो ये इसका एक फिजिकल स्पेसिफिकेशन यहाँ पर गैस रहता है। यहाँ पर जो प्रोजेक्ट टाइगर है उसकी हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। प्रोजेक्ट टाइगर की जो शुरुआत है वो हुई थी 1 अप्रैल 1973 को 1973 में, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उनके द्वारा की गई थी और प्राइम मिनिस्टर उस दौरान थी इंदिरा गांधी जी। तो इंदिरा गांधी जी के कार्यकाल में जो प्रोजेक्ट टाइगर है इसको लॉन्च किया गया था और इसका मेन उद्देश्य यही था कि अलग-अलग जो प्रोजेक्ट टाइगर में टाइगर रिजर्व्स बनाए जाए, जहां पर टाइगर को प्रोटेक्शन दी जाए, उनको कंजर्वेशन किया जाए, उनको रखा जाए और उनकी पूरी तरीके से देखभाल की जाए। इस वजह से ही ये प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया था, क्योंकि टाइगर की लगातार संख्या कम हो रही थी और उसके बाद इन्होंने इस तरीके से एक बड़ा डिसीजन लिया था, ठीक है। तो ये जो प्रोजेक्ट टाइगर है ये सेंट्रल गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड एक इनिशिएटिव है, आज के समय में भी ये चल रहा है, जिसमें पूरा फंडिंग सपोर्ट होता है to the tiger range areas, जो टाइगर रेंज एरियाज हैं अलग-अलग स्टेट्स में उनके लिए। और इनका बेसिक ऑब्जेक्टिव होता है conservation and protection of tiger in tiger reserve, ठीक है, and saving tigers from getting extinct. Extinct का मतलब होता है कि पूरी तरीके से विलुप्त ना हो जाए और उनसे उबर कर इनको जो है बचाया जा सके और इनकी संख्या को बढ़ाया जाए। इस वजह से ही टाइगर प्रोजेक्ट टाइगर है इसको चलाया जा रहा है। और प्रोजेक्ट टाइगर हमारा पहली बार 1 अप्रैल 1973 को इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है, इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के द्वारा। और भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं, तो अभी के समय में भारत में 53 टाइगर रिजर्व हैं, ठीक है।
इस मैप में आप देख सकते हैं हर जगह पर आपको टाइगर रिजर्व देखने को मिलेंगे, ओके। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो फिफ्टी थर्ड वाला है वो टाइगर रिजर्व कौन सा बना है? तो गुरु घासीदास नेशनल पार्क जो है ये फिफ्टी थर्ड टाइगर रिजर्व यहाँ पर बना है। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस बन जाता है, क्योंकि कई बार जो है लेटेस्ट आंकड़े जो है ये आपसे पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो इनको भी आप लोग जो है नोट कर लें। और सबसे जो बड़ी चीज़ है कि ये है कहाँ पर, तो ये जो मैंने आपको बताया कि गुरु घासीदास नेशनल पार्क जो है ये आपका जो है छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। तो ये आप नोट कर लें, छत्तीसगढ़ का ये चौथा टाइगर रिजर्व है, ओके। और आपसे ऐसे सवाल जो है एग्जामिनेशंस में गाइस पूछे जा सकते हैं। तो छत्तीसगढ़ का ये चौथा टाइगर रिजर्व जो है कोरिया जिले में जो है इसकी शुरुआत हुई थी। और ये भी आप समझ सकते हैं कि जो अचानक कुमार टाइगर रिजर्व है उसके बाद राज्य का ये दूसरा सबसे बड़ा जो है टाइगर रिजर्व होगा, जो गुरु घासीदास नेशनल पार्क बैकुंठपुर और तामोर पिंगला जो अभ्यारण्य है उसको मिलाकर ये बनाया जाएगा, ठीक है। तो बाघों के संरक्षण के लिए इसको यहाँ पर बनाया जा रहा है, ठीक है। तो ये आप नोट यहाँ पर कर लें। इसके बाद मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जो पॉपुलेशन है तीन हज़ार एक सौ सड़सठ है, कैसे साल दर साल इंक्रीज हुई वो आप देख सकते हैं। 2006 का आंकड़ा मैं आपको बता रहा हूँ, 2006 में सर्वे हुआ था तो 1414 tigers थे। उसके बाद 2020 में सर्वे हुआ तो 1706 हो गए, और 2014 में जब सर्वे हुआ तो 2226 हुए, और 2018 में जो सर्वे हुआ उसमें 2967 हुए, और 2022 में जब सर्वे हुआ तो तीन हज़ार एक सौ सड़सठ, ठीक है, इतने जो टाइगर हैं वो यहाँ पर पाए गए। इनकी संख्या लगातार बढ़ रही है और 2023 में मुझे लग रहा है कि ये भी काफ़ी इंक्रीज हुई है। आने वाले टाइम पर जब इनका कोई और सर्वे किया जाएगा तो हमें उसमें ये वाले आंकड़े जो है अच्छी तरीके से मालूम चल पाएंगे, ठीक है। लेकिन आप ये समझ सकते हैं कि लगभग पिछले चार सालों में हम ये देख सकते हैं कि लगभग दो सौ के आसपास में जो बाघ हैं वो यहाँ पर बढ़े हुए हैं, ठीक है। दो हज़ार नौ सौ सड़सठ थे और फिर तीन हज़ार एक सौ सड़सठ यहाँ पर हो जाते हैं, ठीक है। तो लगभग इसके आसपास में आंकड़े यहाँ पर बन रहे हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए डेटा है और कुछ और भी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपके लिए बना रखी हैं तो वो भी आप नोट कर लें। रामगढ़ जो बिसादरी टाइगर रिजर्व है ये जो है विटनेस हुआ था the first time जब यहाँ पर जो टाइगर के बेबीज़ हैं वो आए थे, ठीक है। मतलब फर्स्ट बर्थ हुई थी जो कप्स की वो यहाँ पर हुई थी और इसको आइडेंटिफाई किया गया था। तो रामगढ़ में एक बड़ा हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये डे काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये प्लेस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब टाइगर प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया गया और उसके बाद में इनकी संख्या में वृद्धि हो तो पहली बार जब नन्हे मेहमान जो टाइगर के छोटे बेबीज़ हैं वो आए थे। तो ये है रामगढ़ का बिसादरी टाइगर रिजर्व, ठीक है। Tiger spotted in Haryana Kalesar national park after ten years, दस साल के बाद जो है टाइगर जो है हरियाणा के कालेश्वर नेशनल पार्क में भी आया, तो ये भी एक हिस्टोरिक पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यूपी का सुलेबा सेंचुरी रिकॉर्ड से ये फर्स्ट फोटोग्राफिक प्रूफ हुआ tigers का कि यहाँ पर tigers जो है हमने फोटोग्राफिक प्रूफ में इनको कंसिडर किया, ठीक है। और जो बांदीपुर ने 50 साल टाइगर रिजर्व के तौर पर कंप्लीट किए, तो ये भी अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और ये तो आप समझ सकते हैं कि भारत में करीब 50 साल पहले 1973 में जो प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी, तब देश में बाघों की संख्या केवल 268 थी। और इसी प्रोजेक्ट का परिणाम यह है कि देश में इस खूबसूरत दुर्लभ जीव की संख्या तेजी से बढ़ रही है। कितने अच्छे फोटोज आप यहाँ पर देख सकते हैं। और जो गवर्नमेंट की रिपोर्ट है उसमें यही कहा जा रहा है कि 1973 में 18,278 वर्ग किलोमीटर ज़मीन पर 9 टाइगर रिजर्व की प्रारंभिक संख्या अब जो है बढ़कर पहले 9 हुआ करते थे, उसके बाद से बढ़कर अब तिरपन टाइगर रिजर्व यहाँ पर हो चुके हैं। और अगर आप इनको देखोगे तो ये लगभग पचहत्तर हज़ार सात सौ छियानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले हुए तिरपन टाइगर रिजर्व यहाँ पर हैं। और अगर हम अपने भारत के भौगोलिक क्षेत्र की बात करें तो उसका ये लगभग 2.3 किलो 2.3 परसेंटेज, ठीक है, 2.3 परसेंटेज है ये, ठीक है। और अगर आंकड़ों में आपने देख लिया होगा कि 2018 में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, चौदह में 2226, 2010 में 1706 थे और 2006 में ये संख्या जो है वो 1411 थी। तो ये भी अपने आप में एक बड़ा मुकाम है। और आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश जो है वो इन सब चीज़ों में काफ़ी आगे है, ठीक है। इसका जो टाइगर स्टेट का दर्जा है वो अभी भी बरकरार है। कारण यह है कि 2022 की गणना में एमपी में 785 टाइगर जो है वो यहाँ पर पाए गए थे, जो देश के किसी भी राज्य में सबसे ज़्यादा है। इसके बाद एमपी के बाद जो नंबर आता है वो आता है कर्नाटक का, कर्नाटक का, ठीक है। कर्नाटक में जब ये सर्वे हुआ था तो 563 इतने बाघ यहाँ पर ढूंढे गए थे। और फिर जो आपका उत्तराखंड है, ठीक है, उत्तराखंड, तो उत्तराखंड में 560, तो ये थर्ड पोजीशन पर था। तो पहले पर एमपी है जो आज भी टाइगर स्टेट का दर्जा बरकरार है, दूसरे पर कर्नाटका, तीसरे पर उत्तराखंड है, ठीक है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि फोर्थ पोजीशन जो है ये है महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में four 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 triple four चार सौ चौवालीस जो है इतने ही tigers यहाँ पर हैं, ठीक है। तो चौथे स्थान पर इसको यहाँ पर रखा गया। महाराष्ट्र को 444 टाइगर के साथ में चौथे स्थान पर यहाँ पर जगह मिली है। और मध्य प्रदेश में पिछले चार वर्षों में बाघों की संख्या में एक बड़ा उछाल भी हमें यहाँ पर देखने को मिला हुआ है, ठीक है। तो ये डेटा था जो मुझे लगा आप सभी के साथ यहाँ पर शेयर करना चाहिए। और अलग-अलग तरीके से भारत में लोग जो हैं इस डे को सेलिब्रेट कर रहे हैं, काफ़ी खुशियाँ मना रहे हैं। और अभी भी ये जो दो स्टेट हैं मध्य प्रदेश और कर्नाटक, इनमें ही होड़ चल रही है कि कौन नंबर वन बनेगा, ठीक है। बट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2006 में जो बाघों की संख्या आप देख सकते हैं ये 300 थी, लेकिन 2010 में कर्नाटक 300 के आंकड़े के साथ सबसे अधिक बाघों के मामले में नंबर वन पर आ गया था, जबकि मध्य प्रदेश में 300 के मुकाबले घटकर दो सौ सत्तावन रह गई थी। फिर 2014 में कर्नाटक में 406 बाघ दर्ज किए गए, जबकि एमपी में 300 पाए गए। लेकिन इसके बाद मध्य प्रदेश में बाघों की आबादी जो है वो बहुत तेजी से बढ़ी और 2018 में कर्नाटक में 524 के मुकाबले 526 जो है बड़ी बिल्ली टाइगर के रूप में हम इसको नाम देते हैं और इसने शीर्ष स्थान पर अपना नाम जो है बनाया है, वो है मध्य प्रदेश, ठीक है। तो ये आंकड़े हैं, आप देख यहाँ पर सकते हैं और बाघों के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं और ये एक अच्छा डिसीजन भी है और लगातार आने वाले दिनों में और भी नंबर्स हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। एक यहाँ पर फैक्ट और मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि जो आप ये देख सकते हैं कि पिछले 50 सालों में जो ये योजना है इसका जो विस्तार यहाँ पर हमें देखने को मिला है, ओके। तो ये जो टाइगर रिजर्व बढ़कर तो 53 हो गए हैं, ठीक है, और इनका एरिया भी काफ़ी इंक्रीज हुआ है, लगभग पचहत्तर हज़ार के आसपास में ये वर्ग किलोमीटर में फैले हुए हैं। इंदिरा गांधी की सरकार में जब ये प्रोजेक्ट टाइगर को शुरू किया गया था तो इस प्रोजेक्ट टाइगर के पहले निदेशक का जिम्मा कैलाश सांखला ने संभाला था। ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, कैलाश सांखला। मैं इनका नाम यहाँ पर नोट करके आपको बताना चाहूँगा, यह है कैलाश सांखला, ठीक है। तो जो ये इंदिरा गांधी की सरकार में जो प्रोजेक्ट टाइगर है उसके निदेशक, उसके डायरेक्टर के तौर पर कैलाश सांखला इनका नाम आता है, इन्होंने ही इसका जिम्मा संभाला था। और कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा आपके लिए, टाइगर मैन ऑफ इंडिया, ठीक है, टाइगर मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, क्योंकि बाघों के प्रति जो उनका समर्पण है उन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए प्रोजेक्ट टाइगर का जो पहला निदेशक है वो उनको बनाया गया और बाद में उनको कैलाश सांखला को the tiger man of India के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये फैक्ट्स हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। आप सभी को एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बताना चाहूँगा कि Current Affairs Funda जो है वो अपना Current Affairs के ऐप में आप सभी को daily current affairs, weekly, monthly सब कुछ प्रोवाइड कराता है। तो अगर आप पिछले एक सालों के Current Affairs चाहिए, हर एक मंथ के 500 एमसीक्यूज और हर एक एमसीक्यू काफ़ी डिटेल में आपको मिलता है, तो आप इन एमसीक्यूज को देख सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन और भी बेहतर बना सकते हैं। तो इसके लिए आप Current Affairs Funda का मोबाइल एप्लीकेशन जो है आप इसको डाउनलोड कर लें और अपनी तैयारी अच्छी करें, ताकि और भी लोग जो हैं इस वीडियो से अपनी इन्फॉर्मेशन नॉलेज को बढ़ाएं। Thank you so much guys, have a good day to all of you once again. We will meet in our next video.